जय हिंद किसान भाइयों, स्वागत है एक बार फिर से आप ही के अपने ऑफिशियल चैनल के अंदर, जहां पे आपको आलू के जो भविष्य है वो कैसा रहेगा, आलू के कैसे जो पिछले भाव देखे गए हैं, आने वाले दिनों के अंदर आपके कैसे भाव रह सकते हैं। हम हर वीकली मंथली बेसिस आपको सारे भाव बताते हैं और 2021 के अंदर आपका आलू का कैसा भविष्य रहने वाला है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा कमेंट्स रिसीव हो रहे थे कि सर आलू का कैसा भाव आगे रहने वाला है। तो दोस्तों जो पिछले जो कैसे भाव देखे गए सरकार के नियमों के अनुसार आयात निर्यात की रोक या फिर कब खुलेगी उस पर उसी के हिसाब से कैसे भाव रह सकते हैं, ये सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। आपकी क्या राय है वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, उसी के हिसाब से हम आइडिया करके हमारे किसान भाइयों को मेन मकसद है कि फ़ायदा उनको होना चाहिए, कि उनको अच्छे भाव मिलने चाहिए। तो ये सारी बातें हम मिलजुल के यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो हम बताते हैं कि उससे पहले आप आ, से रिक्वेस्ट है कि चैनल पे अगर पहली बार पधार रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। कोई भी अगर आपका सजेशन हो वो भी हमारे को आपको आप हमको बता दीजिएगा। और अगर आप अपने आलू अच्छे दामों में बेचना चाहते हो तो एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर आप बेच सकते हो। हमारे चैनल पे व्यापारी लोग जुड़े हुए हैं, वो आपसे डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे और आपके आलू के अच्छे खासे आपको भाव मिल जाएंगे। आलू के, प्याज के, या आप कोई सी भी फसल क्यों नहीं करते हो, किसान भाई को लेकर के हमारा चैनल बिल्कुल समर्पित है, तो आप वो भी हमारे से बता सकते हो। और आप अपना किस जगह के रहने वाले हो वो कमेंट में ज़रूर बताएगा, जिससे आपको व्यापारी लोगों को आपसे ख़रीदने में थोड़ी सुविधा होगी। और बाकी आप अपने विवेक का यूज करके आप बेच सकते हो, इस चीज़ की हमारे चैनल कोई गारंटी नहीं लेता है। अगर आपको अच्छा लगे तो आप बेच सकते हो, अदरवाइज़ आपकी आपकी सुविधा के अनुसार आप डिसीजन ले सकते हो। तो हम बात करते हैं आलू के भविष्य की। तो दोस्तों अभी आलू में बहुत ज़्यादा मंदी देखने को मिल रही है। हालांकि आशा जताई जा रही है कि आपका जनवरी के लास्ट तक या स्टार्टिंग तक आपका आलू का एक बार फिर उछाल आने के चांसेस देखे जा रहे हैं, क्योंकि जो आलू के एक बार आपके पचास साठ रुपये पहुंच गए थे, जो पिछले आपके पंद्रह दिन वो पंद्रह दिन से पहले महीना ले लीजिएगा, एक महीने के अंदर काफ़ी आपका फिफ्टी परसेंट से मतलब पचास परसेंट से आपका ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। जो आलू साठ रुपये बिकता था अब बीस रुपये के अंदर आ गया है और वो भी अच्छी क्वालिटी का आलू मिल रहा है। तो अगर आप रोक सकते हो आलू तो रोक सकते हो। अभी आलू के भाव के अंदर आपका खासी बढ़ोतरी नहीं देखी जा सकती। हालांकि आपका दिन ब दिन थोड़ी थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है, बल्कि आपको जितनी हमारे किसान भाइयों को आशा है कि एकदम जंप मार जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हम एक देख लें, नई आलू में प्याज की आवक बढ़ने से थोक भावों में खासी गिरावट आई है। भोपाल की हम बात करें तो भोपाल की करोंद मंडी के अंदर अच्छी क्वालिटी के आलू और प्याज के थोक भाव में बीस रुपये किलो तक रहा है, जबकि फुटकर बाजार में तीस रुपये किलो तक बिक रहा है। सब्जी व्यापारियों के अनुसार आवक बढ़ने के साथ ही भाव और भी कमी आएगी। इससे लंबे समय से महंगाई में जूझ रहे लोगों को थोड़ी राहत तो मिलेगी।
लेकिन इन दिनों करौंद मंडी में आलू की प्रतिदिन औसत छह सौ रुपये छह सौ क्विंटल तक आवक हो रही है। थोक भाव दस से बीस रुपये प्रति किलो तक है। ऐसे फुटकर बाजार में ये पच्चीस से तीस रुपये प्रति किलो तक ही बिक रहा है। इसी प्रकार नया प्याज आने से आवक में आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल तक है। इसे थोक भाव में दस से बीस रुपये प्रति क्विंटल भी चल रहे हैं। हम बात करें कि आपका आने वाले दिनों के अंदर, आने वाले दिनों के अंदर आपका अच्छा खासा आलू है वो नब्बे रुपये तक प्याज और पैंतालीस रुपये प्रति किलो तक पहुंच चुका आलू आपका देख सकते हो। राजधानी में पिछले छः महीने के भीतर आलू और प्याज के काफ़ी भाव बढ़ गए थे। प्याज के भाव देखे जाए तो नब्बे रुपये तक पहुंच गए थे, आलू के पैंतालीस रुपये तक पहुंच गए थे। और पिछले एक माह में आलू और प्याज की आवकें होने के कारण से भाव में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। तो दोस्तों आपको पूरा रेफरेंस में बताना चाहूँगा कि अगले 2000 आपका 21 के अंदर जनवरी के लास्ट तक या स्टार्टिंग में थोड़ा थोड़ा आपका बढ़ोतरी।